हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ निर्मला। मेरे किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। कुछ सिंपल और टेस्टी खाना हो, लेकिन वही हमेशा वाली खिचड़ी या पुलाव खाकर बोर हो गए हैं तो आज की ये रेसिपी आपके बहुत काम आएगी, क्योंकि आज मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ south India special rasam rice की रेसिपी, जो बनाने में एकदम आसान और खाने में लाजवाब है। तो चलिए ये मज़ेदार Rasam Rice बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले हम लेंगे चावल। तो इस कप को मापकर मैं एक कप चावल ले रही हूँ। Rasam Rice बनाने के लिए आप कोई भी चावल ले सकते हैं, चाहे तो खिचड़ी वाले चावल ले सकते हैं या फिर बासमती चावल भी ले सकते हैं। तो बस सबसे पहले हमें चावल को अच्छे से धो लेना है। अब यदि आप बासमती चावल का इस्तेमाल कर रहे हैं तो चावल को पंद्रह से बीस मिनट के लिए भिगो दें, और यदि नॉर्मल चावल का इस्तेमाल कर रहे हैं तो बस इन्हें सिंपली वॉश कर लें। तो यहाँ पर जो चावल मैंने लिए हैं वो कप से माप करके लिए हैं, तो उसी के अकॉर्डिंग हम इनमें आगे पानी भी डालेंगे। तो चावल को मैंने अच्छे से धो लिया है, इन्हें रख देते हैं साइड में। और अब एक मान दस्ता लेकर इसमें डालेंगे आधी चम्मच काली मिर्च और इसी के साथ एक चम्मच डालेंगे इसके अंदर जीरा और चार से पाँच लहसुन की कलियाँ हम ऐड डालेंगे और बस इन्हें दरदरा कूट लेंगे। यदि आप लहसुन नहीं खाते हैं तो इसे टोटली स्किप कर सकते हैं, इसकी जगह आप अदरक का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर बस टेस्ट इसका चेंज हो जाएगा, अदरक डालने से लहसुन का टेस्ट अलग आता है। तो यहाँ पर इन चीज़ों को मैंने कूट लिया है, इनका इस्तेमाल हम बाद में करेंगे। पहले हम एक कुकर के अंदर दो से तीन चम्मच तेल गरम कर लेंगे और जब तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा तो सबसे पहले इसके अंदर हम ये कुटा हुआ मसाला डाल देंगे। कुछ सेकंड इन्हें पकाने के बाद अब इसके अंदर हम टमाटर भी ऐड कर लेंगे। तो इसे जो कुटा हुआ मसाला है वो भी तेल में जाकर जलेगा नहीं और टमाटर भी थोड़े सॉफ्ट कुक हो जाएँगे। तो मैंने एक बड़ी साइज़ का टमाटर बारीक काट करके लिया है, लेकिन यदि आप टमाटर को स्किप करना चाहते हैं तो इसे स्किप भी कर सकते हैं, क्योंकि खटास के लिए हम आगे इसमें इमली का पानी इस्तेमाल करने वाले हैं। जब टमाटर हल्के सॉफ्ट हो जाएं तब इसमें दो साबुत लाल मिर्च ऐड कर लें। तो ये हम यदि डायरेक्ट तेल में डालते हैं तो जल जाती हैं, तो इस स्टेज पर आप कुकर के अंदर इन्हें ऐड कर लें। साथ ही सात से आठ करी पत्ता ऐड करके और फिर से कुछ सेकंड के लिए इन्हें पका लेंगे। तो इन Rasam Rice को बनाने के लिए ना ही ज़्यादा तामझाम की ज़रूरत होती है, ना ही ज़्यादा हमें तैयारी करनी पड़ती है। तो झटपट आप ये Rasam Rice बना करके तैयार कर सकते हैं और इसीलिए इन्हें टिफ़िन बॉक्स में भी दिया जा सकता है। तो यहाँ पर इन चीज़ों को भी मैंने कुछ सेकंड के लिए पका लिया है। तो अब हम बना रहे हैं Rasam Rice. इसके लिए एक चौथाई कप इसमें Rasam Powder डालेंगे, जो इजीली हमें मार्केट में मिल ही जाता है। और यदि आप सांभर राइस बनाना चाहते हैं तो बस सेम वे में आप सांभर राइस बना सकते हैं, बस Rasam Powder की जगह आप इसमें फिर सांभर का मसाला डाल दें। और अब इसमें हम डालेंगे इमली का पानी। तो एक बड़ा पीस इमली का मैंने पानी में भिगो दिया था, जब वो अच्छा सॉफ्ट हो गया था तो बढ़िया से निचोड़ करके मैंने उसे छान लिया है।
Rasam Powder में क्योंकि कई तरह के खड़े मसालों का इस्तेमाल किया जाता है तो अलग से हमें इसमें ज़्यादा मसाले डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। कुछ सेकंड इन्हें पकाने के बाद अब इसके अंदर ये धुले हुए चावल ऐड कर लेंगे और साथ के साथ ऐड कर लेंगे इसमें पानी। तो जिस कप को माप कर हमने चावल लिए थे उस कप को माप कर इसमें मैं चार कप पानी इस्तेमाल कर रही हूँ। आगे हम पानी इसमें और भी इस्तेमाल करेंगे, लेकिन फ़िलहाल के लिए हम इसमें इतना ही पानी डालेंगे। तो यहाँ पर यदि आप पुलाव फॉर्म में इसे खाना चाहते हैं तब तो आप इसमें पानी कम डालें और यदि खिचड़ी फॉर्म में खाना चाहते हैं तो इसमें पानी ज़्यादा डालें। स्वाद के अनुसार मैंने नमक भी डाल दिया है और बढ़िया से इसे मिक्स कर लिया है। तो फ्रेंड्स, कैसी लग रही है आपको मेरी रेसिपी? प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। और यदि मेरी ऐसी और भी रेसिपीज़ आप देखते रहना चाहते हैं तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ आप मुझे फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। अब प्रेशर कुकर का ढक्कन बंद कर लेंगे और इसमें मीडियम फ्लेम पर दो से तीन विसल लगा लेंगे। जब प्रेशर कुकर में सीटी आ जाएँगी और उसका प्रेशर ऑटोमेटिक ख़त्म हो जाएगा तब हम कुकर खोल लेंगे। और ये देखिए हमारे Rasam Rice परफेक्टली कुक हो चुके हैं और मैं इसे खिचड़ी फॉर्म में खाना ज़्यादा पसंद करती हूँ तो इसमें एक कप गर्म पानी मैं और डालने वाली हूँ। यदि आप जैसे कि मैंने बताया पुलाव फॉर्म में पसंद करते हैं तो आप इसमें सिर्फ दो कप पानी का इस्तेमाल करें और यदि खिचड़ी फॉर्म में खाना चाहते हैं तो लगभग चार से पाँच कप पानी का इस्तेमाल करें। गर्म पानी ही हमेशा इस स्टेज पर इस्तेमाल करें ताकि आपस में अच्छे से घुल मिल जाए और कुकिंग प्रोसेस भी स्लो ना हो। अब फिर से पानी डालने के बाद मैंने मिक्स कर लिया है और एक से दो मिनट इसे और पका लेंगे। तब तक हम एक तड़का भी तैयार कर लेंगे। तो इसके लिए तड़का पैन के अंदर एक से दो चम्मच तेल या फिर घी गरम कर लें। घी या तेल के गर्म होते ही इसके अंदर सबसे पहले डालेंगे एक छोटी चम्मच कच्ची चना दाल। ये सूखी चना दाल है, भिगोई हुई चना दाल नहीं है। और इसी तरह से एक चम्मच डालेंगे इसके अंदर उड़द दाल। तो इनका फ्लेवर इन राइस में बहुत ही कमाल का लगता है। अब एक चम्मच राई या सरसों डालकर इन्हें बढ़िया से पका लेते हैं। कुछ सेकंड इन तीनों चीज़ों को पकाने के बाद इसके अंदर चुटकी भर हींग पाउडर डालकर इसे भी पका लेते हैं। आप चाहें तो इस स्टेज पर करी पत्ता भी और ऐड कर सकते हैं यदि आपको उनका फ्लेवर ज़्यादा पसंद हो। अब ये तड़का Rasam Rice के ऊपर लगा देंगे और साथ ही कुछ बारीक कटी हुई धनिया पत्ती भी ऐड कर लेंगे और बढ़िया से सारी चीज़ों को कर लेते हैं मिक्स। तो इस तरह से ये हमारी सिंपल लेकिन बहुत ही टेस्टी Rasam Rice बन करके तैयार हैं। तो गर्मी के इस मौसम में यदि कुछ हल्का फुल्का बनाना हो और खाना हो तो ये Rasam Rice एकदम परफेक्ट है। आप इन्हें ऐसे भी खा सकते हैं, ऐसे भी ये कमाल के लगते हैं। चाहें तो इनके साथ अचार, पोटैटो फ्राइज़ और पापड़ को भी सर्व कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको ये रेसिपी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। और यदि आपको ये रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ मेरी आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करें। साथ ही मेरी ऐसी और भी रेसिपीज़ आप देखते रहना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन पर प्रेस ज़रूर करें ताकि जब भी मैं नया वीडियो पोस्ट करूं उसकी जानकारी आपको मिलती रहे। फिर से मिलेंगे एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।